हेलो दोस्तों, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल suhail academy में। दोस्तों उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बहुत ही बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों की तैयारी एकदम पूरी बेहतरीन तरीके से कंप्लीट हो गई होगी। दोस्तों आप सभी को पता है कि यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर में आप सभी लोगों ने आपकी जो एग्जाम की जो सिटी है वो आप सभी लोगों ने देख ली होगी। तो एक बार कमेंट कर कर मुझे सभी लोग जरूर बताएंगे कि किसका सेंटर कौन से सिटी में गया है और कौन सी पाली में आपका एग्जाम है। हो सकता है दोस्तों उस सिटी से मैं हूं और आपसे मैं मिलने जरूर आऊंगा दोस्तों, अगर ऐसा हुआ तो। तो एक बार सभी लोग कमेंट कर कर जरूर बताएंगे कि किसका सेंटर किस सिटी में गया है और कौन सी पाली में आपका एग्जाम है, ठीक है। बाकी दोस्तों आप सभी को पता है कि बहुत से लोगों का रजिस्ट्रेशन नंबर घूम गया है, तो रजिस्ट्रेशन नंबर के लिए देखो यूपी पुलिस ने अपने ऑफिशियल जो आपकी उसकी वेबसाइट है उस पर उसने दे दिया है। आप फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर कर देंगे तो वहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा और आपकी अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी होगी। उसके बाद में दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन नंबर पता लग जाएगा, ठीक है। ये तो बात होगी रजिस्ट्रेशन नंबर पता लगाने की। फिलहाल दोस्तों आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से तैयारी कर चुके हैं और अपनी इस तैयारी को दोस्तों बेहतरीन तरीके से कंप्लीट करने के बाद एकदम सकारात्मक सोच के साथ में दोस्तों आप सभी लोग इस एग्जाम को देना। और मैं पूरी दोस्तों उम्मीद करूंगा कि आप सभी लोगों का एग्जाम बहुत ही शानदार हो, बहुत जबरदस्त हो। जितनी आप सभी लोगों ने मेहनत की है उतनी ही मेहनत में दोस्तों आपको 100% दोस्तों आपका रिजल्ट मिले। मैं यही चाहता हूं दोस्तों आप सभी लोग चयनित हों, जितने लोगों ने भी इस एग्जाम के लिए दिल से और सच्चे मन से दोस्तों एकदम मेहनत की है उन सभी का सिलेक्शन हो। यही दोस्तों मैं अपने दिल से प्रार्थना आप सभी लोगों के लिए करूंगा, क्योंकि आप सभी लोग मेरे साथ हमेशा से जुड़े रहे हैं और सभी लोग जुड़े हैं मेरे साथ, और सभी लोगों का दोस्तों आभार व्यक्त करता हूं। सभी लोगों ने बहुत सपोर्ट करा मुझे भी, और मैंने भी पूरी अपनी तरफ से कोशिश की कि आप सभी लोगों के मैं भी कुछ ना कुछ काम आ सकूं। तो दोस्तों बस यही आशा के साथ में आज आप लोगों को इतना ही संदेश देना था कि आप सभी लोग बहुत अच्छी तरीके से एग्जाम को करेंगे, बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों इस एग्जाम को देंगे। आप सभी लोगों को मैंने कई सारी स्ट्रेटेजिक वीडियो बताई हैं जिसमें मैंने आपको ये भी बताया है कि आप अपने सिलेबस को कैसे कंप्लीट करा आपने और आप कैसे करेंगे, कैसे नहीं करेंगे, कैसे आपने साइंस पढ़ी होगी, कैसे आपने जीके जीएस पढ़ी होगी। और अगर अभी भी किसी को जीके जीएस में दिक्कत है तो जीके जीएस के दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट नोट्स मैंने डाल रखे हैं अपने टेलीग्राम पर और अपने एप्लीकेशन पर भी डाल रखे हैं फ्री मटेरियल में। तो आप वहां पर जाना, आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे, आपको साइंस के भी दोस्तों पीडीएफ देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो इतना काम भी दोस्तों आप लोग कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अब आपके सामने आने वाली जो परीक्षा है यूपी पुलिस रेडियो ऑपरेटर के बाद, एक तो दोस्तों आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की है, दूसरी दोस्तों आपकी जो परीक्षा है दोस्तों वो है आपकी यूपीएसआई की, ठीक है, उत्तर प्रदेश सब इंस्पेक्टर की। ये दोस्तों आपके सामने दो परीक्षाएं हैं, दोनों के लिए दोस्तों सिलेबस सेम है, बस जीके जीएस में अंतर है। यूपीएसआई में जीके जीएस में दोस्तों आपकी जो पूछी जाती है वो दोस्तों पूछी जाती है MOOL VIDHI बस एक्स्ट्रा में जो दोस्तों आपसे पूछा जाएगा वो दोस्तों MOOL VIDHI आपकी पूछी जाएगी। इसमें दोस्तों आपसे क्या पूछा जाता है, सीआरपीसी है, ठीक है, आपकी आईपीसी है, ये सब चीजें दोस्तों आपकी किसमें पूछी जाती हैं सर, ये सब चीजें आपकी यूपीएसआई में पूछी जाती हैं। तो मैं आपसे यही कहूंगा कि आप रेडियो ऑपरेटर के एग्जाम को बहुत शानदार तरीके से दीजिए, ठीक है, रेडियो ऑपरेटर को दीजिए। उसके बाद में दोस्तों आपने सभी लोगों ने, उम्मीद करता हूं कि यूपी पुलिस कांस्टेबल में भी सभी ने फॉर्म भरा होगा। जिस जिसने फॉर्म भरा है वो एक बार दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर देगा, मुझे पता लग जाएगा कितने लोगों ने दोस्तों फॉर्म भरा है, ठीक है। तो रेडियो ऑपरेटर में आप सभी लोगों ने फॉर्म भरा है, आप सभी एग्जाम देंगे। उसके बाद दोस्तों कांस्टेबल में दोस्तों आप सभी लोगों ने अपना जो है एग्जाम फिल किया है। इसका एग्जाम भी दोस्तों आप सभी को पता है कांस्टेबल का है 18 फरवरी को, ठीक है, 18 फरवरी को दोस्तों कांस्टेबल का एग्जाम है। इसके बाद दोस्तों यूपीएसआई का फॉर्म आना है जो आपका दोस्तों इस मंथ के लास्ट तक या फिर फरवरी में दोस्तों आपका ये दोस्तों यूपीएसआई का फॉर्म आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों हम सभी लोग मिलकर तैयारी करेंगे यूपीएसआई की, ठीक है। और यूपीएसआई के लिए दोस्तों खूब मेहनत करेंगे हम सभी लोग मिलकर और बेहतरीन तरीके से दोस्तों यहाँ पर भी हम आपके लिए पूरे दोस्तों आपका सपोर्ट करेंगे, पूरे दिल से आप सभी के लिए खड़े रहेंगे, चाहे वो एग्जाम कांस्टेबल का हो चाहे आपका यूपीएसआई का हो। लेकिन दोस्तों अगर आपको यूपीएसआई एग्जाम निकालना है तो यूपीएसआई एग्जाम मांगता है लगभग 5 से 6 महीने का टाइम, 5 से 6 महीने एग्जाम में लगते हैं इस एग्जाम की तैयारी के लिए। लेकिन आप सभी लोग रेडियो ऑपरेटर में हेड ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हैं, कुछ बच्चे असिस्टेंट ऑपरेटर की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको 5-6 महीने नहीं लगेंगे। आपको सिर्फ दोस्तों तैयार करना है अपना MOOL VIDHI और पॉलिटी में थोड़ा डीपली दोस्तों तैयार कर लेना है, तो आपको इतना समय नहीं लगेगा। और अगर आप सभी लोग सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं, किसके लिए सर, यूपीएसआई के लिए, तो यूपीएसआई की दोस्तों एक बहुत अच्छी बुक आती है, चक्षु पब्लिकेशन प्रकाशन की बुक है। आप सभी लोग दोस्तों इसको परचेस कर सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पर डाली है, टेलीग्राम पर इसको एक बार चेकआउट कर सकते हैं, कैसा कंटेंट है इसमें देख सकते हैं। और इस बुक को दोस्तों आप लोग परचेस कर सकते हैं यूपीएसआई के लिए, क्योंकि दोस्तों सीआरपीसी, आईपीसी, भारतीय दंड संहिता सब कुछ बेहतरीन तरीके से दोस्तों इस बुक में दे रखा है। तो इस बुक को परचेस कर सकते हैं, नीचे DESCRIPTION में लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। तो कुल मिलाकर मेरी तरफ से आप सभी लोगों के लिए बेस्ट विशेष हैं और उम्मीद मैं यही सोचूंगा दोस्तों, जहां तक है मेरी अब वीडियो नहीं आएगी रेडियो ऑपरेटर के लिए, अब सीधा और सीधा आपसे एग्जाम बाद दोस्तों हम लोग बात करेंगे, हो सकता है रेडियो ऑपरेटर के ऊपर, ठीक है। बाकी आप सभी लोगों ने बहुत प्यार दिया, उस सभी के लिए मैं दोस्तों आप सभी लोगों के आगे हाथ जोड़कर दोस्तों सभी का दोस्तों क्या करता हूं सर, आभार व्यक्त करता हूं। और सभी लोगों ने बहुत बहुत सपोर्ट किया, सभी लोगों के लिए दोस्तों हेड्स ऑफ है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों उम्मीद करता हूं बेहतरीन तरीके से सभी लोग एग्जाम कर कर आना और सभी कमेंट कर कर जरूर बताना कि सर आपकी तैयारी हुई है या फिर नहीं हुई है। एक बार सभी लोग कमेंट कर कर जरूर बताएंगे कि आपका किस सिटी में दोस्तों एग्जाम सेंटर गया है। हो सकता है दोस्तों उस सिटी से मैं रहने वाला हूं और मैं आपसे मिलने जरूर आऊंगा अगर ऐसा दोस्तों मैच हो पाया तो, ठीक है। चलिए दोस्तों, जय हिंद।